हेलो गाईज तो कैसे हैं आप सब स्वागत आपके इस नए वीडियो पर आज कि हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने campaign को duplicate कर सकते हैं और duplicate करने के right way क्या है जिससे आपको आगे benefit हो जिसका आप फाइदा आगे भी उठा सकें ये मैं आपको आज बताने वाला हूँ एक छोटा सा point है जो कि आपको काफी जादा काफी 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 जादा help करेगा आगे आने वाले times में तो चले वीडियो को start करते हैं तो वीडियो को start करते हैं तो वीडियो स्टार करें पर लापको रटा दूँँ अगर आप में चैनले पर नए है तो पर subscribe कर लिजे बेल आइक जरू दबालेजेगा और अगर आपको वीडियो पसकर रहे हैं ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी add इसके चल रही है यहाँ मैक्सिमाइज में क्लिक करो तो आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी सारे हमने इसमें टेस्टिंग करी हुई है ठीक है अब add duplicate करने का मतलब यह है ठीक है यहाँ पर अगर मैं आपको add दिखाऊं अपनी ठीक है पोस्ट पे पोस्ट पे चले आते हैं पेज पोस्ट पर चले आते हैं एंड यहाँ पर मैं आपको add दिखाऊं हमारी जो add चली है इस add पर क्लिक करता हूं add post पर music and you add the option अब यहां पर प्रिव्यू दिखाता हूं मैं किस my logo कैसे डुक्लिकेट करने की बात कह रहा हूं ठीक हैं। यह हमारा एक ऐड है अब यहां पर हमने यहां पर देश सकते हैं कि 8 likes पड़े हुए ठीके 8 likes यहाँ पर आये हुए हमारे और कभी कभी आप एड रन करते हैं उसमें काफे सारे like, share शब यहाते हैं एड बनाने में ठीके अब आप इस like share का reuse कर सकते हो duplicate करके ठीके जब आप duplicate comment करते हैं तब आप उसका use कैसे कर सकते हो ताकि ये likes share भी आए आपको social proof भी आए कि आपके एड में इतने सारे likes आये इतने सारे shares आये वह भी आए ठीक है तो वह right way क्या है आपको duplicate करने का वह मैं आपको भी बताऊंगा उसको जहां से देखिएगा ठीक है चले चलते हमारे ads manager पर इस ads manager पर आने के बाद अब आपको क्या करना है suppose करते हैं यह वाली जो ad है ठीक है यह वाली ad है जिसको हमें duplicate करना यह हमारा वो campaign है यह वाला ठीक है अब duplicate करने के लिए आप simple duplicate पर क्लिक करूँगा duplicate पर क्लिक करने के बाद यहां पर create new campaign और duplicate कर लूँगा अब जो मैं आपको छोटी से point की बात कर रहा था चोड़ा सा point है जो आप duplicate करने की बात कर रहा था वो यह है so existing reaction comments share on new ads ठीक है यहां पर tick mark है ध्यान रखेगा यह tick mark होना ही चाहिए आपको ठीक है यहां पर समझ में आ रहा है कि जो reaction अल्रेडी आ चुका है इस campaign पर जो share आ चुके है जो comment आ चुके है वो यहां पर फिर से आ जाएंगे इस new ad में ठीक है जब duplicate करेंगे तब हम अगर यह अंटिक है मतलब आपको काफी कुछ loss हो सकता है social proof के नाब ठीक है आपके like share फिर से आ जाएंगे लेकिन like share और चुके है 100-100 comments आते हैं मैं जब add rank करता हूं अपने company के लिए add rank करता हूं उसमें 100-100-200 comments आते हैं तो जब मैं new ad create करूं तो उस सारे comments खतम है ठीक है तो वो चीज सारे YouTubers के तो आप प्रोब बनी चुके हैं यह छोड़ छोड़ पॉइंट्स है जो आपको और प्रोब बनाएगी मेरे वी चैनल पर अगर मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो बल आइकन जरू दबर ताकि आप इस तरह की छोड़ चोड़ आपको फॉट्ट चिला सकते हैं आपको benefit पहुछा सकते हैं वह वीडियो आपके लिए बनाता रहोँगा तो मिलते हमले वीडियो पर थैंक्यू अगर आपको वीडियो पसना है लाइक जरू कर दियागा तो डिस्लाइक जरू कर दिजिएगा थैंक्यू